हाई फ्रेंड मैं हूँ आखाश और आप देख्रेए और लर्न इच्छ आप सीखते हो इंग्लिश थू हिंदी वेलकम तो वन मों इंग्लिश लेसं आज के इस लेसं में हम सीखेंगे कि फर्स टाइम या लास टाइम इन फ्रेजिस को हम हम बूस्ट के साथ कैसे यूज करेंगे जर्लियं हम कहते हैं ना कि फर्स टाइम आछी डिड's और आई योद लू स्पर्स में से टाइम को हटा देंगे और सिर्फ फर्स्ट और लास्ट इन वर्ड के साथ सेंटेंसे कैसे बना सकते हैं यह हम सीखेंगे तो हम जनली से यूज कब करते हैं वें डू भी यूज इट तो से वें डीडियू दू सम्थिंग फॉर फॉर्स तैम और लास्ट इसका मतलब या आकड़ी बार कब किया था पास्ट में ये बताने के लिए हम इसे यूज करते है तो हम क्या करेंगे यो ट्राइम है ना इसी निकाल देंगे क्योंकि इस से क्या होतेता हैं तो सुनने में बहुत बोर्ण लगते हैं सिर्फ फॉर्स या क्लास्ट इन WORDS को यूज करके हम स sentences कैसे बनाएंगी यह हम सीखेंगे चले करते शुरुवात तो सबसे पहले ऐसे sentences का structure समझते हैं तो सबसे पहला structure है कि आप subject लगाएंगे उसके बाद first या last लगाएंगे हम time नहीं लगाएंगे past का verb होगा simple tense में और उसके बाद एक time period या location लगाएंगे चले एक first went to Mumbai when कब गया था when I was 18 years old में सबसे पहले Mumbai अठरा सहल का था तब गया था I subject है अपका फिर हमने first लगाया है इसमें went past tense का एक simple verb है यह past tense verb है मैं पीवी लिख देता आपके लिए to Mumbai when I was 18 years old जो एक time period बता रहा है और location बता रहा है कि मैं कहां गया था कहने के लिए मैं कह सकता है था कि the first time I went to Mumbai when I was 18 years old तो time की जरूत नहीं वहापर में simple कह सकता हूं I first went to Mumbai when I was 18 years old चले एक example और देखते है we last saw each other in 2017 कहने के लिए मैं मैं ऐसे भी कह सकता हूं the last time we saw each other was in 2017 sentence काफी लंबा है पर मैं simply कह सकता हूं we जो एक subject है last मैंने use किया यहां पर saw see का past verb है past tense simple verb है जो एक past tense verb है each other in 2017 time period बता रहा है कि हमने कब मिले थे I hope this is clear चले एक और example देखते है they first met at Rahul's party दे एक subject है first मैंने use किया यहां पर met past tense का verb है at Rahul's party location है right एक और example देखते है apple first built an iPhone in 2008 time period बता रहा है apple क्या हुआ subject मैंने first use किया है built past tense verb है build का तो यह past tense का verb हुआ an iPhone in 2008 तो इस तरह से आप sentences बनाएंगे using first and last with simple past tense का work I hope this is clear अब हम देखते है second structure second structure में पहले में use करूंगा a question word ठीक है उसके साथ में did लगांगा उसके बदाएगा मेरा subject फिर आएगा first last और end में यहां पर आएगा base verb यहां पर मैं past tense का वर्ब नहीं लगांगा भले मैं बात past की कर रहा हूं पर वर्ब उसके base form में लगेगा क्यों कि यहां पर मैंने already did use किया है तो जब आप did use करोगे तो बेस वर्ब ही यूज करोगे यहां पर past tense का वर्ब नहीं आएगा चले एग्जांपल देखते हैं जैसे वें when did you last visit Mumbai right पहले मने देखा था क्या I visited Mumbai when I was 18 years old when क्या है एक question word है मैंने did लगाया है you मेरा subject है मैंने last use किया है verb मेरा best base form में है मैंने visited नहीं का अगर मैं काओ कि when did you last visited Mumbai वो गलत होगा और काफी students यह गलती करते हैं वो गलत sentence है जब भी sentence में did होगा आपका verb base form में ही होगा तो इसका जवाब हो सकता है I first went to Mumbai when I was 18 years old यह हमने पहले के sentence structure में देखा था चले एक और example देखते है when did they last see each other इसका जवाब भी हमने पहले sentence structure में देखा था जो था we last saw each other in 2017 when मेरा question word है मैंने did use किया है दे मेरा subject है मैंने last use किया है और see use किया है मैंने saw use नहीं किया है and the remaining sentence when did they see each other मैं यह नहीं कहूंगा when did they saw each other काफी students को यह लगता है कि अगर past की बात है तो मुझे वर्ब भी past का use करना है पर वो गलत होगा एक और example where did he first meet his girlfriend where did he first meet his girlfriend simple question word है did use किया है he मेरा subject है first use किया है meet जो एक base form है मैंने met use नहीं किया है meet जो एक base verb है his girlfriend जवाब हो सकता है they first met at Rahul's party यह भी sentence हमने पहले की slide में देखा है तो इस तरह से आप बनाओगे sentences या questions for very specifically last और first के साथ इस structure का use कर तो I hope यहां तक clear है चलिए बढ़ते third structure की तरफ third structure में आप लगाएंगे subject subject के बाद आएगा was and were first or last और उसके बाद आप लगा सकते हो preposition location adjective या PP मतलब past participle of the verb ठीक है third form of the verb वह आप लगा सकते हो examples देखते है राहूल was first to take the exam राहूल was first to take the exam राहूल वो पेला इंसान दा जिसने यह exam लिया राहूल क्या है मेरा subject है मैंने was लगाया है first लगाया है उसके बाद मैंने preposition लगाया है take the exam I hope this is clear या generally हम यह कह सकते है कि the first time the exam was taken by Rahul यह कहने की जगह मैं कह रहा हूँ राहूल was first to take the exam मेरा sentence छोटा हो गया सुनने में अच्छा लग रहा है I was first here last year मतलब इस जगह पे मैं last year पहले आया था I was first here last year मतलब पहली बारी मैंने मुंबई last year visit किया था यही कहने का मतलब है subject was lagaya hai first lagaya hai here last year location clear they were last to leave the shopping mall they subject hai were lagaya hai last lagaya hai to leave the shopping mall location में ने यूस किया है and the sentence is complete I was last excited when I won lottery the last kap excited hoa tha when I won a lottery similarly subject hai was last excited hai एक adjective है when I won a lottery तो इस तरह से आप इस structure का यूज करके इस तरह के sentences बना सकते हैं चली देखते अभी एक last sentence structure जो आपको सवाल बनाने के लिए काम आएगा structure है question word लगाओंगा was were आएगा subject आएगा फिर first last आएगा preposition location adjective past participle right यह structure आपको सवाल बनाने के लिए काम आएगा with was and were चली देखते है who was first to take the exam यह structure इस सवाल का जवाब हमने पिछले structure number 3 में देखा था who was first to take the exam मतलब यह exam सबसे पहले किस ने लिया where were you last December where were you last December where a question word है were लगाया है मैंने you लगाया है last लगाया है और December लगाया है right where were you last December why was she last to leave the office yesterday वो सबसे last क्यू थी office से निकलने के लिए उसे क्यू लेट हुआ office से निकलने के लिए similarly why aapka question word है was लगाया है she subject है last use किया है मैंने to leave the office yesterday the remaining part of the sentence I hope this is clear चले एक और example देखते है how was your last vacation तुमारा last vacation कैसा था या फिर where were you last based where were you last based यह generally किसी government employee के लिए हो सकता है या किसी military officer के लिए हो सकता है police officer के लिए हो सकता है so where were you last based मतलब where you last station आपकी posting कहां पर थी यह वहां पर यह sentence यूजो सकता है तो दोस्तो यह था आज का lesson जहां पर आपने सीखा की first और last को पास्ट में बात करने के लिए कैसे use करना है I hope आपने इस lesson को enjoy किया होगा अगर आपको नहीं समझ मैं तो फिर से lesson को देखिए मैं जल भी लूँगा आपको एक नए lesson के साथ तब तक keep learning English keep practicing English and take care